नमस्कार SSC GD सोल्जर्स। दोस्तों आज एक टॉपिक अपन लेने वाले हैं, भारत का भूगोल का टॉपिक है, भारत के प्रमुख बंदरगाह, यानी कि बंदरगाह क्या होता है पहले इसके बारे में जान लेते हैं। दोस्तों बंदरगाह का मतलब होता है जैसे भाई अपने जो तटीय सीमा है, ये यहाँ पर कितनी है तटीय सीमा, इकसठ सौ किलोमीटर, यानी कि अपने द्वीप समूह को मिलाकर 7516 यानी कि पिचहत्तर सोलह किलोमीटर है। तो यहाँ पर जो अन्य देशों के साथ आयात निर्यात होता है, जैसे कि अपने भाई यहाँ पर मुंबई है, जहाँ मान लो मुंबई से इधर वाले देश के साथ कुछ आयात निर्यात करेंगे तो भाई जलीय मार्ग से होते हुए कोई आयात निर्यात अपन करेंगे, शिप आएगी, जहाज आएगी बड़ी बड़ी, तो उनको ठहरने के लिए जगह चाहिए, तो वो बंदरगाह कहलाता है। बंदरगाह यानी कि रुकने का स्थान जहाजों के, ठीक है। तो कौन कौन से बंदरगाह है? Sea ports, इसे बंदरगाह को अपन इंग्लिश में कहते हैं पोर्ट्स, याद रखना P O R T S। तो कौन कौन से पोर्ट्स है प्रश्न पूछा जाता है, तो अपन बात करेंगे गुजरात से लेकर अपन यहाँ पर पश्चिम बंगाल तक की जो भी बंदरगाह है, पहले अपन जो है पश्चिम के बात करेंगे, फिर अपन पूर्वी बंदरगाह की बात करेंगे, ठीक है भाई। तो एक प्रश्न यहाँ पर पूछा जाएगा और अपन ट्रिक से याद करेंगे बिल्कुल इजी तरीके से। तो भारत के पश्चिम बंदरगाह, पश्चिम तट के बंदरगाह, तो पहले इधर वाले बंदरगाह अपन बात कर लेते हैं। कुल कितने बंदरगाह है भाई? कुल तेरह पोर्ट्स है। कितने भाई? कुल मुख्य रूप से तेरह बंदरगाह है। यूं तो भाई पंद्रह, एक सौ पचास, दो सौ लगभग है, लेकिन अपने मुख्य रूप से तेरह बंदरगाह आपको याद रखना है। पहले बंदरगाह की मैं बात करता हूं, सबसे पहला बंदरगाह, सबसे पहला बंदरगाह आता है कांडला बंदरगाह। यहां पर यह गुजरात, और गुजरात का एक है बंदरगाह का नाम याद रखना आप, कांडला बंदरगाह। कौन सा भाई नाम याद रखना, कांडला बंदरगाह। यहां पर मैं लिख देता हूं कांडला बंदरगाह, ये आपका हो जाएगा गुजरात का। तो याद कैसे करेंगे, गुजरात, यह हिंदी में लिखता हूं मैं, यहां पर देखो गुजरात, तो इसमें ट्रिक छुपी है। तो गुजरात यानी गुजर गया, गुजर गया। एक मेरा दोस्त है, उसके एक वो बाइक लेके शाम के टाइम यानी रात के समय आ रहा था, तो उससे किसी का एक्सीडेंट हो गया और वो आदमी गुजर गया, यानी कि कांड हो गया, किसी का एक्सीडेंट हो गया, कांड हो गया, तो वो आदमी गुजर गया। तो याद रखना कांडला गुजरात का बंदरगाह है। क्लियर है। आगे अपन चलते हैं महाराष्ट्र की तरफ। ये आपका आ चुका है महाराष्ट्र। अब महाराष्ट्र का बंदरगाह कौन सा है भाई, याद करेंगे बिल्कुल इजी तरीके से। तो महाराष्ट्र का एक तो आपको याद रखना मुंबई बंदरगाह है, याद रह जाएगा भाई आराम से, बिल्कुल राजधानी तो मुंबई बंदरगाह, ठीक है, मुंबई बंदरगाह। एक महाराष्ट्र का और बंदरगाह है, वो है नावा सोवा बंदरगाह, याद रखना उसका नाम है नहावा न्हावा शोवा बंदरगाह, न्हावा सोवा बंदरगाह। एक है मुंबई, एक है नावा सोवा, महाराष्ट्र के दो बंदरगाह है। याद कैसे करेंगे? मुंबई तो याद हो गया इजी तरीके से, नावा सोवा को याद करेंगे कि भाई जो शिवसेना, शोवा को मैं लिख देता हूं आपका, यहां पर क्या लिख देता हूं, शोवा को मैं लिख देता हूं शिव। तो शिवसेना भाई कहां पर है? महाराष्ट्र में है। तो याद आराम से कर लेंगे कि भाई शोवा यानी नावा सोवा महाराष्ट्र का बंदरगाह है। क्लियर है भाई? चलो आगे बात कर लेते हैं। यहां पर अपने तीन बंदरगाह अपने याद कर लिया, कांडला, मुंबई, नावा सोवा। आगे चलते हैं कर अपने गोवा की तरफ। तो गोवा का एक बंदरगाह है मारमा गोवा। यहां पर देखो ये गोवा है और एक गोवा का बंदरगाह, मैं पेन चेंज कर लेता हूं जिससे आपको आसानी हो। तो गोवा का बंदरगाह है, याद रखना, यहां पर मैं लिख देता हूं मारमा गोवा बंदरगाह। गोवा के बंदरगाह का नाम है मारमा गोवा, पीछे ही गोवा लिखा है, आराम से याद हो जाएगा। मारमा गोवा भाई किस राज्य का है? गोवा राज्य का बंदरगाह है। क्लियर है? आगे चलते हैं कर्नाटक। तो कर्नाटक का कौन सा बंदरगाह है गुरु? कर्नाटक का बंदरगाह भाई याद रखना कर्नाटक, और कर्नाटक का एक बंदरगाह है और बंदरगाह का नाम है कर्नाटक के बंदरगाह का मैंगलुरु। क्या है भाई? मैंगलुरु या बेंगलुरु अपन कह सकते हैं, बेंगलुरु। तो बेंगलुरु यानी कि मैंगलुरु, मैंगलुरु कहां पर? कर्नाटक में। तो कर्नाटक का बंदरगाह हो जाएगा मैंगलुरु। क्लियर है? आगे बात करते हैं केरल। ये रहा आपका केरला, और केरला का एक बंदरगाह है कोची बंदरगाह। कौन सा है बंदरगाह का याद रखना, नाम रखना कोची बंदरगाह, कोची बंदरगाह। ठीक है, तो ये टोटली छह बंदरगाह हो गए। कौन कौन से आपका? एक, दो, तीन, चार, पांच और छह। तो यहां पर अपने पश्चिमी तट के जो बंदरगाह है, छह बंदरगाह याद रखना आपको, इनके नाम कांडला, नावासोवा, मुंबई, अगला है आपका मारमा गोवा, अगला है आपका जो केरल का है कोची, और कर्नाटक का बेंगलुरु। ठीक है भाई, तो ये बंदरगाह याद रखना अपने पश्चिमी तट के है। यदि पूछे सबसे व्यस्तम बंदरगाह कौन सा है, तो सबसे व्यस्तम बंदरगाह है मुंबई वाला। यदि पूछे सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है, तो ये भी आपका मुंबई वाला। ठीक है, यदि पूछे मुक्त व्यापार बंदरगाह क्षेत्र कौन सा है, तो ये कांडला है, यानी कि वहां पर आदान प्रदान, आयात निर्यात है, ज्यादातर टैक्स वगैरह, पैसे वगैरह यहाँ पर जो है इतना मुफ्त व्यापार, मुफ्त व्यापार क्षेत्र बंदरगाह है कौन सा भाई? कांडला बंदरगाह। ये आपको याद रखना है। तो अपन ने पश्चिम तट के बंदरगाह की बात कर ली, अब अपन बात कर लेते हैं पूर्वी तट के बंदरगाह। तो ये मैं मिटा देता हूं, उम्मीद करता हूं आपने लिख लिया होगा पेज पर। तो अब अपन बात कर लेते हैं जो पूर्वी तट के बंदरगाह की। चलो पूर्वी तट में भाई सबसे पहला अपना जो है यहाँ पर राज्य आता है तमिलनाडु, और तमिलनाडु के अपन बंदरगाह की बात कर लेते हैं। तमिलनाडु के बंदरगाह के लिए आपको एक याद रखना होगा C A T, cat, cat means बिल्ली, तो सी फॉर याद रखना चेन्नई बंदरगाह, तमिलनाडु, तमिलनाडु का हो जाएगा चेन्नई बंदरगाह। अगला ए फॉर हो जाएगा एन्नोर बंदरगाह, एन्नोर, एन्नोर बंदरगाह, चेन्नई बंदरगाह, एन्नोर बंदरगाह और तूतीकोरिन बंदरगाह, तूतीकोरिन बंदरगाह। तो ये तीनों बंदरगाह है अपने तमिलनाडु के, याद रह जाएगा भाई, तूतीकोरिन बंदरगाह, एन्नोर और चेन्नई। तो सी ए टी यानी कि तमिलनाडु के तीन बंदरगाह याद हो गए। आगे चलते हैं, अगला अपना जो है राज्य आता है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश का कौन सा बंदरगाह है, बिल्कुल अभी बताते हैं भाई लोगों, बिल्कुल ट्रिक से आराम से। तो आंध्र प्रदेश का हो जाएगा विशाखापट्टनम। कौन सा भाई? विशाखापट्टनम, विशाखापट्टनम बंदरगाह हो जाएगा। इसे ये भाई सबसे गहरा बंदरगाह, यदि पूछ ले भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है, तो ये हो जाएगा विशाखापट्टनम, आंध्र प्रदेश वाला बंदरगाह। इधर अपन ने क्या बात, कितनी बात की, तीन तो ये और ये चौथा विशाखापट्टनम। और बात कर लेते हैं, आगे चलते हैं थोड़ा, तो एक आता है राज्य ओडिशा, और ओडिशा का हो जाएगा पारादीप बंदरगाह। कौन सा भाई? पारादीप बंदरगाह। अब याद कैसे करेंगे, उड़ीसा, यानी यहां पर मैं हिंदी में लिख देता हूं ओडिशा। एक द्वीप है, एक दीपक है, दीपक में जनरली अपन तेल डालते हैं तो जलता है, लेकिन जब उसमें पारा डाला गया तो वो उड़ने लग गया, तो पाराद्वीप याद रह जाएगा ओडिशा। क्लियर है भाई? अगला देख लीजिए, अगला एक आता है अपने वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल का बंदरगाह आता है, कौन सा भाई? कोलकाता। कोलकाता याद रह जाएगा, कोलकाता आराम से याद रहेगा। कहां से है भाई, कहां का है बंदरगाह? पश्चिम बंगाल का, ठीक है। कोलकाता हो गया, पाराद्वीप हो गया, चेन्नई, एन्नोर, तूतीकोरिन, ये हो गए अपने तीन, तीन और ये चार, पांच और छह बंदरगाह हो गए। छह इधर हो गए, छह इधर हो गया, एक और बंदरगाह बचा है, वो है आपका पोर्ट ब्लेयर। यहां पर अंडमान निकोबार में है। कौन सा भाई? यहां पर मैं लिख देता हूं ऊपर पोर्ट ब्लेयर, पोर्ट ब्लेयर बंदरगाह। तो ये आपका हो जाएगा अंडमान निकोबार का पोर्ट ब्लेयर बंदरगाह। तो ये सात इधर और ये छह इधर, यानी अपने हो गए टोटली तेरह बंदरगाह की बात की। ट्रिक से बताया, एक बार वापस से वीडियो देख लेना, कभी जिंदगी में ना भूल पाओगे बाबू, ठीक है भाई। तो ये अपनी आज की छोटी सी क्लास थी, उम्मीद करता हूं यहां से यदि एक प्रश्न पूछे तो आप आराम से कर लोगे, यहां पर आपका दो नंबर पक्का रह जाएगा, ठीक है। बाकी जो है टॉपिक वाइज मैं करंट अफेयर्स और जीके के वीडियोस अपलोड कर रहा हूं, वो भी देखते रहना। अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।